गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं नीतू चौधरी स्वागत करती हूं आपका अपने परिवार SWADHYAY Shri में। तो कैसे हैं आप सभी? आई होप अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, घर पर होंगे, अपना और अपने परिवार वालों का ख्याल रख रहे होंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं हमारी क्लास की। जैसा कि आप सभी को पता है, ये हमारी BIOLOGY की क्लास है जो सुबह आठ बजे डेली होती है। ठीक है, तो इसमें हमारा जो चैप्टर था वो कौन सा चला हुआ था? हमारा चैप्टर चला हुआ है इसमें पाचन तंत्र। कौन सा चला हुआ है? पाचन तंत्र यानी डाइजेस्टिव सिस्टम। पहले कॉपी और पेन लेके बैठेंगे, एक एक पॉइंट को नोट डाउन करते हुए चलेंगे। डाइजेस्टिव सिस्टम, तो एक बार हल्का सा रिवीजन कर लेते हैं कि हमने इसमें अब तक क्या-क्या पढ़ा। तो सबसे पहले हमने पढ़ा था कि पाचन तंत्र होता क्या है और इसमें ये जो पाचन है वो पाचन की प्रक्रिया किस प्रकार से होती है, वो हम एक एक पॉइंट को अच्छे से क्लियर करते हुए चलेंगे। सबसे पहले मैंने आप लोगों को बताया था कि पाचन क्या होता है। पाचन क्या होता है, तो मैंने आपको बताया था कि भोजन के बड़े-बड़े अणुओं को छोटे अणुओं में तोड़ना क्या कहलाता है? पाचन कहलाता है। यानी जो हम भोजन ग्रहण करते हैं उसे छोटे अणुओं में तोड़ना, और वो किसके माध्यम से होता है, किसके माध्यम से पाचन की प्रक्रिया होती है, वो हमने शुरुआत की थी कहाँ से? मुख गुहा से, यानी माउथ कैविटी या इसे ओरल कैविटी भी बोलते हैं। फिर हमने क्या पढ़ा था इसमें कि अब जो माउथ कैविटी है, ये देखिए, ये जो माउथ कैविटी है, माउथ कैविटी, अब इसे हमने दो भागों में डिवाइड किया था, यानी इसके अंदर हमें किस किस चीज़ को पढ़ना है, हमें दांत को पढ़ना था और हमें जीभ को पढ़ना था, यानी टीथ और टंग को पढ़ना था। टीथ को हमने पढ़ लिया है और आज हम क्या पढ़ेंगे? टंग पढ़ेंगे, यानी जीभ को पढ़ेंगे। अब हम खाना खाएंगे, खाना की शुरुआत कहाँ से होगी? मुंह से होगी। मुंह में जाएगा तो दांत क्या करेंगे? खाने को चबाएंगे, चबाने के बाद ही तो अंदर जाएगा। जीभ क्या करेगी? जीभ से हमारे स्वाद का पता चलता है कि खाना हमारा कैसा है। ठीक है, अब हम जीभ को पढ़ेंगे, जीभ के बारे में एक एक चीज़ को अच्छे से कंप्लीट करते हुए चलेंगे। ठीक है, तो हमारा आज का टॉपिक क्या है? जीभ यानी टंग। क्या है? जीभ, जीभ यानी टंग। ठीक है, तो सबसे पहला पॉइंट क्या लिखेंगे? सबसे पहले आपको लोगों को ये जानना है, आप सभी को पता है कि जीभ हमारी जो होती है वो किस लिए होती है? जिससे स्वाद के लिए। अब उसमें कितनी परतें होती है, कितनी लेयर होती है, कहाँ से हमें पता चलता है कि ये चीज़ खट्टी है, ये मीठी है, ये कड़वी है, इसका टेस्ट कैसा है। ठीक है, तो सबसे पहले क्या लिखेंगे कि हमारी जो जीभ होती है वो कैसी होती है? मसल्स की बनी होती है, मांसपेशियों की बनी होती है, यानी उसमें कोई बोन्स, कोई हड्डी नहीं होती। पहला पॉइंट क्या लिखेंगे? एक एक पॉइंट को बहुत अच्छे से नोट डाउन करते हुए चलेंगे। तो फर्स्ट पॉइंट क्या लिखेंगे कि सबसे पहले कि जीभ हमारे शरीर में क्या है, एक सेंसिटिव ऑर्गन है, यानी संवेदी अंग है। क्या है? जीभ हमारे शरीर का एक सेंसिटिव ऑर्गन यानी संवेदी अंग है। क्या लिखेंगे? जीभ हमारे शरीर में, हमारे शरीर में एक संवेदी अंग है, संवेदी अंग है। संवेदी अंग यानी सेंसिटिव ऑर्गन, सेंसिटिव ऑर्गन क्या है ये? एक संवेदी अंग है। ठीक है, दूसरा पॉइंट क्या लिखेंगे? जो क्या कराता है? टेस्ट का सेंस कराता है। जो संवेदी अंग है क्या कराता है? टेस्ट का, टेस्ट यानी स्वाद, टेस्ट का सेंस कराता है, यानी टे-, टेस्ट कैसा है ये पता लगाने का काम कौन करता है? जीभ करती है। ठीक है, दूसरा पॉइंट क्या लिखेंगे कि जीभ एक मस्कुलर ऑर्गन है, जीभ एक मस्कुलर ऑर्गन है जो मांसपेशियों की बनी होती है, जो मांसपेशियों की बनी होती है, मांसपेशियों की बनी होती है। तो दो बातें हो गई, एक तो क्या हो गया कि जीभ क्या है, सेंसिटिव ऑर्गन है, दूसरा क्या है, मस्कुलर ऑर्गन है। जीभ को पकड़कर रखने वाली हड्डी। अब आपने देखा होगा कि जो हमारी जीभ है अब ये किससे जुड़ी हुई है, अब इसमें हड्डियां तो नहीं होती, बोन्स तो नहीं होती, लेकिन ये एक हड्डी से जुड़ी हुई है जिसकी वजह से ये हमारे काम करती है। अब आपने एग्जाम्पल के लिए देख ली, देखिए कि कुत्ता होता है, कुत्ते को आपने देखा होगा, कुत्ते की जीभ कैसे होती है, ऐसे बाहर लटकी रहती है ना, ऐसे, और ऐसे हिलती रहती है, हिलती रहती है ना, क्यों, क्यों, क्यों हिलती रहती है, ये सोचा कभी आपने? क्योंकि उसकी जो कुत्ते की जो जीभ होती है वो जो हायर्ड बोन होती है, मैंने कंठास्थि होती है, हायर्ड बोन क्या होती है, कंठास्थि, वो उसमें और कुत्ते की जीभ में गैप होता है, बीच में खाली स्थान होता है, यानी हायर्ड बोन और उसके कुत्ते की जीभ के बीच में बहुत ज़्यादा स्थान होता है, वो उसे अच्छे से नहीं पकड़ पाती, इसलिए उसकी जीभ क्या होती है, हिलती रहती है। लेकिन हमारी जो जीभ होती है वो हायोइड बोन जो कर, क्या करती है, उसे पकड़ कर रखती है। हायोइड बोन हमारी कंठास्थि जो होती है, हायोइड बोन जो होती है वो, वो क्या करती है, जीभ को पकड़ कर रखने का काम करती है। तो पॉइंट क्या लिखेंगे कि जीभ के जीभ को पकड़कर रखने का काम कौन सी बोन करती है? इसमें बोन नहीं होती, हड्डियां नहीं होती, मांसपेशियों की बनी होती है, लेकिन इसे पकड़कर कौन सी बोन रखती है? हायोड बोन रखती है। क्या लिखेंगे? हायोड बोन, हायोड बोन जीभ को, जीभ को पकड़कर रखती है, पकड़कर रखती है। इसलिए हमारी जीभ क्या होती है? लटकती नहीं है। जिस तरह कुत्ते की जीभ लटकती है, इस तरह हमारी जीभ नहीं लटकती। ठीक है, कुत्ते की जीभ में और कुत्ते की जीभ में और उसकी जो हायोड बोन है उसके बीच में क्या होता है? खाली जगह होती है। क्या होती है? खाली जगह होती है। ठीक है, इसलिए वो उसमें स्पेस ज़्यादा होने के कारण वो लटक जाती है। जीभ और हायोड बोन के बीच में जो खाली स्थान होता है उसे क्या बोलते हैं? फ्रेनुलम बोलते हैं। क्या बोलते हैं? फ्रेनुलम, फ्रेनुलम। अगर क्वेश्चन, कभी-कभी क्वेश्चन आता है कि जीभ और हायोड बोन के बीच में जो खाली स्थान होता है, जो जगह होती है, जो स्पेस होता है, उसे क्या बोलते हैं? उसे बोलते हैं फ्रेनुलम। जीभ और hyoid been, hyoid bone, hyoid bone के बीच का खाली स्थान, बीच का खाली स्थान क्या कहलाता है? फ्रेनुलम कहलाता है। क्या कहलाता है? फ्रेनुलम कहलाता है। फटाफट से नोट डाउन करेंगे इसे। नेक्स्ट पेज ले लेते हैं। चलिए, इसके बाद क्या आता है कि जो जीभ है, देखिए इस तरह की होती है जीभ, ए इस तरह की होती है ना हमारी जीभ का आकार इस तरह की होती है। ठीक है, अब जो सबसे पहले वाली लेयर होगी, ये वाली जो लेयर होती है, ये कैसी लेयर होती है? ये होती है स्वीट लेयर। कैसी होती है? स्वीट, यानी ये मीठे का टेस्ट बताती है। यानी हमने कुछ खाया मीठा तो कौन सी लेयर बताएगी? सबसे पहली पहले वाली लेयर हमें मीठे का टेस्ट बताएगी। इसके बाद दूसरी लेयर होती है इस तरह की, वो कैसी होती है? सोर, यानी खट्टा। किसका टेस्ट बताएगी हमें? खट्टे का टेस्ट बताएगी। इसके बाद तीसरी, तीसरी लेयर होती है, वो हमें किसका बताती है? ये, ये जो दूसरी लेयर है ये बताएगी हमें नमकीन का, नमकीन का। दूसरी बताती है नमकीन का, तीसरी बताती है हमें खट्टे का, और जो चौथी लेयर है वो बताती है हमें कड़वा, यानी जो हम कड़वी चीज़ें खाती है, खाते हैं उसका टेस्ट कौन सी लेयर बताती है? चौथी लेयर बताती है। और सबसे लास्ट में ये जो लेयर होती है कुछ इस तरह का इसका आकार होता है, इस तरह का ये जो आ, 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 ये होती है, ये हमें किसकी स्मेल का टेस्ट बताती है? ये हमें जो लहसुन और प्याज खाते हैं, गार्लिक और जिंजर हम लेते हैं, उसका हमें ये स्वाद बताती है। लहसुन और प्याज की जो स्मेल आती है लहसुन और अदरक। अदरक आप लोगों ने कभी देखा होगा कि जैसे लहसुन और अदरक रखे हुए हैं, अगर हम उसे खाते हैं, खाने में खाते हैं तो बहुत देर तक हमारे मुंह से प्याज की स्मेल आती रहती है। तो जो सबसे लास्ट वाली लेयर होती है ये वाली, ये हमें किसका स्वाद बताती है? लहसुन, अदरक और प्याज का स्वाद बताती है। इससे नीचे वाली जो लेयर होती है ये हमें कड़वे का स्वाद बताती है। ये वा-, इससे नीचे वाली जो लेयर होती है वो हमें खट्टे का स्वाद बताती है। ये दु-, इससे नीचे वाली नमक का, और सबसे लास्ट वाली ये हमें बताती है मीठे का, यानी सबसे पहले वाली परत। अब ये स्वाद क्यों बताती है, किससे पता चलता है, क्यों क्यों हम अपने जीभ से पता लगा लेते हैं कि ये खट्टा है, ये मीठा है, ये कड़वा है, ये अच्छा है, ये बुरा है? क्योंकि इसमें टेस्टिंग बड होती है। क्या होती है? जीभ में टेस्टिंग बड क्या होती है? स्वाद वाली नलिकाएं। क्या होती है टेस्टिंग बड? स्वाद वाली नलिकाएं। जीभ में टेस्टिंग बड होती है, यानी स्वाद वाली नलिकाएं होती है। स्वाद, स्वाद वाली नलिकाएं होती है, जिसके कारण हमें खट्टा, मीठा, नमकीन इन सारी चीज़ों का पता लगता है, जो हमें फील करवाती है। फील कहाँ से कराती है? ब्रेन से। फील कहाँ से कराएगी? ब्रेन से ही तो कराएगी फील। अगर आपसे पूछा जाए कि खाली अगर किसी का ब्रेन काम ना कर रहा हो, दिमाग काम ना कर रहा हो, उसे किसे कुछ भी खिला लो, खट्टा मीठा कड़वा कुछ भी खिला दो, उसे नहीं पता कि ये कैसा है। अब ये फील कैसे कराती है? ब्रेन से फील कराती है। जब हमारा ब्रेन मैसेज देगा कि ये चीज़ खट्टी है, तभी तो हम बताएंगे ये खट्टी है, मीठी है, कड़वी है, नमकीन है, ठीक है। तो ये जो टेस्टिंग बड होती है ये क्या कराती है? फील कराती है, जो ब्रेन से, ब्रेन से फील कराती है, फील कराती है। फटाफट से नोट डाउन करते रहिए, ठीक है। इन्हें क्या बोलते हैं? जो ये स्वाद वाली नलिकाएं होती है, टेस्टिंग बड होती है, इन्हें बोलते हैं पेपली। क्या बोलते हैं टेस्टिंग बड को? पेपली बोलते हैं, पेपली। क्या बोलते हैं? पेपली बोलते हैं, पेपलीज। बहुत सारी नलिकाएं हो जाएंगी तो क्या बोलेंगे? पेपलीज बोलेंगे। जो टेस्टिंग बड होती है, स्वाद वाली नलिकाएं होती है, उन्हें क्या बोलेंगे? पेपलीज बोलेंगे, ठीक है। अब इसके बाद आता है कि हमारे मुख गु-, गुहा में कितनी जोड़ी लार, लारीय ग्रंथियां होती है, हमारी कितनी जोड़ी सलाइवरी ग्लैंड्स होती है। फटाफट से इसे नोट कीजिए। नेक्स्ट पेज पे चलते हैं।
अब क्वेश्चन क्या आता है कि हमारी जो लारीय ग्रंथियां होती है उसमें कितनी, वो हम, मुख गुहा में हमारी कितनी जोड़ी लारीय ग्रंथियां होती है, हमारी ओरल कैविटी में कितनी जोड़ी लारीय ग्रंथियां होती है, तो तीन जोड़ी होती है। कितनी जोड़ी होती है? तीन जोड़ी लारीय ग्रंथियां। लारीय ग्रंथियां क्या बोलेंगे इन्हें? सलाइवा ग्लैंड्स, ठीक है, जो सलाइवरी भी बोल सकते हैं, सलाइवा भी बोल सकते हैं, सलाइवरी कर लेते हैं, सलाइवरी ग्लैंड्स, ठीक है। सलाइवरी ग्लैंड्स जो होती है वो कितनी जोड़ी होती है? तीन जोड़ी होती है, ठीक है। कहाँ कहाँ पे होती है? एक होती है जीभ के ऊपर, कहाँ पे होती है? एक जीभ के ऊपर, जीभ के ऊपर होती है। दूसरी कहाँ ऊपर वाले पार्ट में, एक साइड वाले पार्ट में, दूसरी कहाँ पे होती है? एक साइड वाले पार्ट में होती है, साइड वाले पार्ट में। और तीसरी कहाँ पे होती है? एक नीचे वाले पार्ट में होती है। तीसरी कहाँ पे होती है? नीचे वाले पार्ट में, नीचे वाले पार्ट में। तो कितनी हो गई? तीन जोड़ी लार ग्रंथियां, एक हमारे ऊपर वाले पार्ट में हो गई, एक साइड वाले पार्ट में हो गई और एक नीचे वाले पार्ट में हो गई। तो कितनी जोड़ी लार ग्रंथियां होती है? अगर क्वेश्चन आता है कि आपकी लार ग्रंथियों, आपकी मुख गुहा में कितनी जोड़ी लार ग्रंथियां होती है, तो तीन जोड़ी होती है, ठीक है। कितनी जोड़ी होती है? तीन जोड़ी लार ग्रंथियां होती है। अगर क्वेश्चन आए कि लारीय ग्रंथि जो है वो क्या करती है, क्या करती है लारीय ग्रंथि? लार का निर्माण करती है, सलाइवा का निर्माण करती है। क्या करती है? लार का निर्माण करती है, लार का निर्माण करती है, ठीक है। लार क्या करती है? जब हम भोजन खाते हैं, भोजन को मुंह में लेके जाते हैं तो उसके साथ लार मिक्स हो जाती है, जिससे हमारा जो भोजन है वो आसानी से हम उसे निगल सकते हैं, आसानी से उसे क्या किस में ले जा सकते हैं? ओसोफेगस में यानी ग्रास नली में ले जा सकते हैं, ठीक है। अब क्वेश्चन आता है इसके बाद कि जो सलाइवा है, लार है, उसका पीएच मान कितना होता है। एक क्वेश्चन आता है कि जो सलाइवा है, लार है, उसका पीएच मान कितना होता है, पीएच मान कितना होता है, तो कितना होता है? 6.8% होता है। कितना होता है? 6.8%। जब मैंने आपको पीएच पढ़ा, मान पढ़ाया था ब्लड का, तो मैंने आपको क्या बताया था कि 7 से ऊपर कैसा होता है? क्षारीय, और 7 से नीचे एसिड। तो ये कैसा होता है? 6.8 एसिड वाला होता है। कैसा होता है? ये जो पीएच मान होता है 6.8, यानी ये 7 से नीचे है तो कैसा होगा? एसिड वाला होगा, ठीक है। फटाफट से इसे नोट डाउन करेंगे। कैसा होगा ये? स्लाइटली होगा, एसिड होगा, ठीक है।
तो ये हमारी जीभ क्या है, कंप्लीट हो जाती है। अगर जीभ के बारे में पूछा जाए आपसे, एक पॉइंट और आता है, चलिए इसे नोट डाउन करेंगे, नेक्स्ट पेज पे लिखते हैं। एक पॉइंट और आता है कि जो जीभ है, जो लार है, सलाइवा है, सलाइवा है, उसमें कितना परसेंट पानी होता है और कितना परसेंट उसमें क्या होते हैं, एंजाइम्स होते हैं। तो 95% क्या होता है, पानी होता है, वाटर होता है, कितना परसेंट, 95%, और कितना 5% होते हैं इसमें एंजाइम्स। अब क्वेश्चन आता है कि लार में कौन से एंजाइम्स पाए जाते हैं। आप सभी को पता है, एक होता है टाइलिन, तो आप सभी को पता है कि टाइलिन लार में पाया जाता है। एक दूसरा एंजाइम होता है लाइसोसोम। क्या होता है, लाइसोसोम भी लार में पाया जाता है। लाइसोसोम मैंने आपको कहाँ पे पढ़ाया था, कोशिका में पढ़ाया था। लाइसोसोम क्या है, ये तो सेल, ये क्या होता है, एक तो सेल में होता है और एक होता है सलाइवा में। क्या होता है, एक सलाइवा में भी होता है और एक होता है सेल में। एंड जो लाइसोसोम का कार्य क्या होता है, ये एंटीबैक्टीरियल होता है। क्या होता है लाइसोसोम, एंटीबैक्टीरियल होता है, एंटीबैक्टीरियल होता है, ठीक है। लाइसोसोम क्या होता है, एंटीबैक्टीरियल होता है, यानी बेकार या खराब खाने में बैक्टीरिया को नष्ट करने का कार्य कौन करता है, लाइसोसोम करता है। सूक्ष्म जीवों का भक्षण कौन करता है, लाइसोसोम करता है। और जो टाइलिन, टाइलिन का पूरा नाम क्या है, टाइलिन अमाइलेज। क्या है, टाइलिन अमाइलेज, ठीक है। जो टाइलिन अमाइलेज है वो क्या करता है, 70% कार्बोहाइड्रेट का पाचन करता है। ये जो है टाइलिन अमाइलेज, ये क्या करता है, 70% कार्बोहाइड्रेट का पाचन करता है। कार्बोहाइड्रेट का पाचन कौन करता है, ये करता है टाइलिन अमाइलेज, जो एंजाइम होता है, ठीक है। चलिए, ठीक है, तो ये हमारा क्या हो जाता है, जीभ कंप्लीट हो जाता है। जीभ के बारे में जो भी जानकारी, जो भी टंग जो के बारे में जानकारी है जीभ के बारे में, वो हमारी कंप्लीट हो जाती है। पीएच मान कितना होता है, 6.8 होता है पीएच मान, ठीक है। इसमें एंजाइम कौन से पाए जाते हैं, ये लाइसोसोम और टाइलिन अमाइलेज पाया जाता है। लाइक एक सेल में लाइसोसोम होता है और एक सलाइवा में लाइसोसोम होता है, ठीक है। चलिए, तो ये हमारा कंप्लीट हो जाता है जीभ। इसके बाद हम शुरुआत करेंगे। मैंने आपको शुरुआत की क्लास में, फर्स्ट क्लास में क्या पढ़ाया था, पाचन के अंग पढ़ाए थे। पाचन की प्रक्रिया है वो किस तरह से होती है, दो प्रकार से होती है। एक होती है हमारी आहार नाल, एलिमेंट्री कैनाल के जितने भी ऑर्गन्स हैं उनके द्वारा, और एक होती है ग्लैंड्स के द्वारा। मैंने आपको फर्स्ट क्लास में ही बताया था। अभी इसमें हमने सबसे पहला का क्या पढ़ा, सबसे पहला हमने मुख गुहा पढ़ा। अब मुख गुहा के बाद हम क्या पढ़ेंगे, मुख गुहा के बाद पढ़ेंगे हम ओसोफेगस यानी ग्रास नली पढ़ेंगे, ठीक है। और इस तरह से जो प्रक्रिया है खाने की वो किस तरह से होती है, कहाँ तक जाती है, एक एक चीज़ को बिल्कुल डिटेल में पढ़ते हुए चलेंगे। फिर उसके बाद उनके साथ साथ ही हम ग्लैंड्स को भी पढ़ते हुए चलेंगे, यानी ग्रंथियों को भी पढ़ते हुए चलेंगे। कौन कौन सी ग्लैंड्स बताई थी मैंने आपको, उसमें जठर ग्रंथियाँ, लार ग्रंथियाँ, यकृत, लीवर और पेनक्रियाज यानी अग्नाशय, ठीक है, उन्हें भी हम साथ साथ ही कंप्लीट करते हुए चलेंगे, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही रखेंगे। और जैसे मैं आपको लास्ट में डेली बोलती हूँ कि अगर आपको क्लास अच्छी लगती है तो प्लीज़ पाँच मिनट का समय निकाल कर वीडियो को शेयर कीजिए, सपोर्ट कीजिए। आप सबके सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। अगर आप लोग सपोर्ट नहीं करेंगे तो कुछ भी नहीं हो सकता, ठीक है। बहुत मेहनत से क्लास बनाई जाती है, इतनी आसानी से नहीं बनाई जाती, तो आप लोगों को थोड़ा सा सपोर्ट करना चाहिए, ये आपका फ़र्ज बनता है। और पाँच मिनट का समय निकाल कर वीडियो को शेयर कीजिए, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही रखेंगे। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।